नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में, Poco M5 vs. Infinix Note 12 Pro 5G का फुल डेप्थ कंपारिसन करने वाले हैं। इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे। सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंथ की बात करें तो, Poco M5 में 6.45 इंच जबकी Note 12 Pro 5G में 6.48 इंच की लेंथ मिलती है। विद्ध की बात करें तो, Poco M5 में 2.99 इंच जबकी Note 12 Pro 5G में 3.03 इंच की विद्ध मिलती है। बात करें थिकनेस की तो, Poco M5 में 0.35 इंच जबकी Note 12 Pro 5G में 0.31 इंच की थिकनेस मिलती है। अब बात करते हैं वेट की तो Poco M5 में 201 ग्राम्स जबकी Note 12 Pro 5G में 188 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है तो चलिए अब हम दिस्प्ले को कुमपेर करते हैं दिस्प्ले टाइप की बात करें तो Poco M5 में IPS LCD जबकी Note 12 Pro 5G में AMOLED की दिस्प्ले मिलती है अस्पेक्ट रेशियो दोनों फोन में सेम ही 20 रेशियो 9 मिलता है दिस्प्ले साइज की बात करें तो Poco M5 में 6.58 इंचर जबकी Note 12 Pro 5G में 6.7 इंचर दिस्प्ले रेजलूशन Poco M5 में 1080 x 2408 और Note 12 Pro 5G में 1080 x 2400 मिलता है Screen to Body Ratio Poco M5 में 83.92 प्रतिशत जबकी Note 12 Pro 5G में 85.62 प्रतिशत मिलता है बात करें PPI Density की तो Poco M5 में 401 प्रतिश जबकी Note 12 Pro 5G में 393 प्रतिश मिलती है अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानि विशेशताएं की जो की Mobile Phone का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की दोस्तों सबसे पहले बात करें Man Camera की तो Poco M5 में 3 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की Primary Camera, Macro Camera और आखिर में Depth Camera देखने को मिलता है और Note 12 Pro 5G की बात करें तो इसमें भी हमें 3 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की Primary Camera, Macro Camera और आखिर में Depth Camera देखने को मिलता है बात करें विडियो कैमरा की तो Poco M5 में 8 different type के features मिल जाते हैं और Note 12 Pro 5G की बात करें तो उसमें 7 different type के features मिल जाते हैं अब बात करें front camera यानि की selfie camera की तो Poco M5 में single camera देखने को मिलता है जिसमें की 3 different features मिलते हैं और Note 12 Pro 5G में भी सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें चार्ट डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं, अई अब बात करते हैं हाद्वेर के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की इंफर्मेशन देखते हैं, हाद्वेर में सबसे पहले CPU जो की स्पीट के हिसाब से देखा जाये तो फोन Poco M5 में Mediatek Helio G99 और Note 12 Pro 5G में Mediatek Dimensity 810 MT6833 मिलता है, बात करें RAM की तो, Poco M5 में दो वैरियंट देखने को मिलता है, जिसमें चार गीगाबाइट, छे गीगाबाइट की रेम मिलती है जबकि Note 12 Pro 5G में एक ही वैरियंट देखने को मिलता है, जिसमें 8 गीगाबाइट रेम मिल जाती है, बात करें internal memory जिसको हम स्टोरेज भी कहते है वो, Poco M5 में दो वैरियंट देखने को मिलता है, जिसमें 64 GB, 128 GB की स्टोरेज मिलती है जबकि Note 12 Pro 5G में एक ही वैरियंट देखने को मिलता है, जिसमें 128 GB स्टोरेज मिल जाती है, expandable memory की बात करें तो, Poco M5 में अप्टु 512 GB जबकि Note 12 Pro 5G में अप्टु 2 TB है, ऑपरेटिंग सिस्टम दोनों फोन में Android V12 देखने को मिलती है, बाटरी की बात करें तो दोनों फोन में 5000 mAh देखने को मिलती है, अई अब मेन फीचर को देखते हैं कलर्स की बात करें तो, Poco M5 में तीन कलर्स जबकि Note 12 Pro 5G में दो कलर्स आप्शन मिलते हैं सब इंफोमशन देखने के बाद बात करें प्राइस की तो, Poco M5 में दो वैरियंट देखने को मिलते हैं, जिसमें की 4 GB RAM 64 GB स्टोरेज के साथ 12,499 रूपीज, 6 GB RAM 128 GB स्टोरेज के साथ 14,499 रूपीज में मिलता है और बात करें Note 12 Pro 5G की तो उसमें एक ही वैरियंट मिलता है जो की 8 GB RAM 128 GB स्टोरेज के साथ 17,999 रूपीज में मिलता है दोस्तों अब बात करते हैं प्रांजन कॉन्स यानि की फाइदे और नुकसान की तो, Poco M5 में 6 फाइदे और एक नुकसान देखने को मिलता है जबकि बात करें Infinix Note 12 Pro 5G की तो उसमें 7 फाइदे और एक नुकसान देखने को मिलता है फाइनली बात करें है रिजल्ट की तो, डिस्प्ले में दोनों फोन सेम ही है में कैमरा में Note 12 Pro 5G आगे है फ्रंट, सेल्फी कैमरा में दोनों फोन सेम ही है परफॉर्मंस में दोनों फोन सेम ही है दोस्तों, अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते हैं पहले Competitor Phone की बात करें तो उसमें Samsung Galaxy M33 5G है, दुसरा Tecno Spark 1P है, तीसरा Tecno Spark 9 है और लास्ट Competitor Phone की बात करें तो उसमें Tecno Spark 90 है और ये सारे फोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना